हेलो फ्रेंड्स, आप सिस्टी, मेरी इचन में आप सभी का स्वागत है, फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे एटलेस ओमलेट, यह एक प्योर वेजिटेरियन नेसिपी है, इन्हें बनाना बहुत असाल है, और साथ-साथ खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं, चलिए देख अणे को स्वागत हैं, एक बारिक चॉप कीवी प्याज, एक कातोरी बेशन, एक च टोधाइ कातोरी गेहुंका आटला, और पानी, पाउल commitment सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे हैं इसमें डालेंगे ये एक कटोरी बेशन इसके बाद ये एक चोथा कटोरी के हुं का न्याचन आधी-चो ट네 मझ लाल मिर्च पाउडर आप लाल मिर्च के जगह पर हरी मिर्च भी उज़कर सकते हैं नमक, आदी चोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, आदी चोटी चम्मच जीरा, इन सारी चीजों को हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हमें बैटर बनाना है, इसमें एक साथ पानी ना डालें इससे इसमें लम्स रह जाएंगे अब फिर थोड़ा सा पानी डालेंगे अब फिर थोड़ा सा पानी डालेंगे हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए, इसके बाद हम इसमें टालेंगे यह चॉप की हुई प्याज, और यह चॉप किया हुआ हरा धनिया, इन्हें भी मिक्स कर लेंगे, हमारे यह बैटर अब आमलेट बनानी के लिए बिल्कुल त्यार है, इस बैटर को बनाने में मेरा 1.5 ग्लास पानी लगा है, चलिए अब हम अपने आमलेट को बना लेते हैं, अब हम एक तवे को हाई फ्लेम पे अच्छे से गरम कर लेंगे, और इसके उपर एक चमच ओयर डालेंगे, जैसे ही हमारा ओयल गरम हो जाएगा हम ग्यास का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे, और उसके बाद इसके उपर एक चमचा यह बैटर डालेंगे, पेटर के अच्छे से पहला देंगे थोड़ा सा बेटर और डाल देंगे इसके बाद हम थोड़ा सा उयल इसके उपर डालेंगे और थोड़ा सा ओई इस तरहें चारो तरफ डालेंगे अब हम गैस का फ्लेम मेडियम कर देंगे और इसे नीचे से पकने देंगे यह ओमलेट नीचे से पक गया है अब हम इसे पलट लेंगे नीचे से भी हम इसे पका लेंगे यह अब नीचे से भी पक गया है इसे अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे सेवी सी तरह हम बाकी को भी बना लेंगे हम सक अराइब जाओो तरह की प़र सावाना अराब निक स्वार बसका लेंगे यह विव बपज़ का अराइव का की बया है जब ग्सक्वाद को हम रहा हुआ। प्रेंड्स हमारी एगलेस ओमलेट बिल्कुल त्यार है इने बनाकर आप इन्हें अपनी पसंद की किसी भी सॉस के साथ सर्व करें अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और कमेंट्स में अपना पीट्बेक्स सर्व हो देगे